Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं OCM board paper presentation. और इससे पहले हमने कॉमर्स के जितने भी जितने भी सब्जेक्ट्स हैं ट्वेल्थ में, जैसे कि इकोनॉमिक्स, इंग्लिश, मैथ, अकाउंट्स, ये सभी पे हमने पहले ही बोर्ड पेपर प्रेजेंटेशन पे वीडियो बना चुके हैं, तो उन वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो देखो, अभी हमारा फर्स्ट पेज आपको आंसर शीट जो दी जाएगी एग्जाम में वो कुछ ऐसी होगी, फर्स्ट पेज उसका। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो सेंटर नंबर लिखा है, आपको सेंटर नंबर लिख देना है। अब वो सेंटर नंबर क्या लिखना है आपके हॉल टिकट में आपको दिया गया रहेगा, तो वहाँ पर सेंटर नंबर फोर डिजिट करेंगे, जो फोर डिजिट वहाँ पर सेंटर नंबर लिखा रहेगा वही आपको इन बॉक्स में फिल कर देना है। तो यहाँ पर हम मानकर चलते हैं सेंटर नंबर है वन टू थ्री फोर। तो ऐसे ही फोर डिजिट का जो भी नंबर रहेगा आपके हॉल टिकट में ऊपर लिखा रहेगा सेंटर नंबर, वही यहाँ पर फिल करना है। और उसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर seat number, seat number in figure, तो सीट नंबर भी आपके हॉल टिकट में ही दिया गया रहेगा। तो हम सीट नंबर यहाँ पर लिख देते हैं, जैसे कि एम, ये एम है, M two four zero six eight four. ऐसे ही आपके हॉल टिकट में जो सीट नंबर दिया रहेगा आपको यहाँ पर वो लिखना है। अब वो लिखने के बाद नीचे यहाँ पर लिखा है इन वर्ड्स, इसका मतलब ये है आपने जो अभी ये लिखा सीट नंबर उसको वर्ड्स में लिखना है। तो वर्ड्स के लिए इतनी सी आपको जगह दी दी गई रहेगी, इसमें आपको एडजस्ट करके लिखना है। तो कैसे लिखना है वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर आपको लिखना है एम, फिर डैश दे देना है एक। अब ये क्या है, two lakh forty thousand six hundred and eighty four, तो आपको ऐसे ही लिखना है टू लैख, फिर आपको पूरा फिल कर देना है इसमें two lakh forty thousand six hundred and eighty four. ऐसा आप लिख दोगे तो नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, इसका मतलब ये है आप आपकी सिग्नेचर यहाँ पर आएगी। तो आपको यहाँ पर आपकी साइन कर देना है। आपने यहाँ पर अपनी साइन कर दी। फिर नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं सुपरवाइजर सिग्नेचर, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपके जो क्लास में सुपरवाइजर रहेंगे वो आकर साइन करेंगे अपनी। तो इतना क्लियर है। अब ये पूरा पार्ट हो जाने के बाद आप नीचे यहाँ पर देख सकते हो सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट में आपको लिख देना है, अभी ये कौन सा वीडियो है, ocm का, तो ocm लिख देना है यहाँ पर। आप जो पेपर दे रहे होगे वो पेपर यहाँ पर लिख देना है और पेपर यहाँ पर डैश दे देना है और डेट, डेट जो भी डेट रहेगी उस दिन वहाँ पर आपको वो डेट डाल देनी है। तो आज डेट है थर्टीन जनवरी, तो यहाँ पर मैं आज की डेट लिख देता हूँ। देखो कैसा लिखना है आपको, थर्टीन जनवरी 2022। तो आपको ऐसे ही वहाँ पर डेट लिख देना है।
तो ये सब होने के बाद आपको एक होलोक्राफ्ट स्टिकर दिया जाएगा। होलोक्राफ्ट देने से पहले आपको बारकोड स्टिकर दिया जाएगा। तो बारकोड स्टिकर यहाँ पर आप देख सकते हो, ये जगह है पेस्ट द बारकोड स्टिकर। तो यहाँ पर आपके जो सुपरवाइजर रहेंगे वही आकर स्टिक कर देंगे, नहीं तो फिर आपको ही स्टिक करना रहेगा। देखो आप स्टिक कैसे करना है मैं वो भी आपको बता देता हूँ। तो इतने साइज का आपको बारकोड स्टिकर दिया रहेगा, उसके जो मिड में ना एक लाइन दी गई रहेगी बारकोड स्टिकर के, वो लाइन और ये ये लाइन देख सकते हैं आप, ये वाली लाइन इसमें अटैच करके आपको स्टिक कर देना है। तो ऐसे आपको बारकोड स्टिकर यहाँ पर लगाना है। अब बारकोड स्टिकर के बाद आपको एक और स्टिकर दिया जाता है, उसे बोलते हैं होलोक्राफ्ट स्टिकर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा है होलोक्राफ्ट स्टिकर। तो होलोक्राफ्ट स्टिकर ये पूरा का पूरा ये जो कॉलम है ये पूरा आपको इसी में स्टिक करना है। तो ये भी बहुत इजी होता है, आपको यहाँ पर स्टिक कर देना होलोक्राफ्ट। ये इसलिए होता है कि यहाँ पर आपका जो जो भी इंफॉर्मेशन है, सेंटर नंबर, सीट नंबर, ये सब हाइड हो जाए। तो यहाँ पर आपको होलोक्राफ्ट स्टिकर भी लगा देना है। तो यही था हमारा पूरा का पूरा फ्रंट पेज आपको कैसे फिल करना है। और यहाँ पर एक और चीज़ है इसमें, सप्लीमेंट्स अटैच्ड। इसका मतलब ये आपने कितना सप्लीमेंट लिया वो यहाँ पर लिखना है। देखो यहाँ पर मेन आंसर बुक वन पहले से लिखा गया है, क्योंकि ये जो आपको आंसर शीट दी गई है इस यही होता है आपका मेन आंसर बुक। अब सपोज आप एक आपका पेपर इसमें पूरा एंड नहीं होता है, आपको एक सप्लीमेंट चाहिए, आपने एक सप्लीमेंट लिया तो यहाँ पर कितना सप्लीमेंट लिया आपने, एक, तो यहाँ पर एक लिखोगे। अब वन प्लस वन कितना हो जाता है, टू। और अगर आपने टू सप्लीमेंट लिया तो यहाँ पर वन नहीं लिखोगे, आपने टू सप्लीमेंट लिया तो यहाँ पर टू लिखोगे, तो टू प्लस वन हो जाता है थ्री। तो ये क्या, ये आपको एंड में करना रहता है। तो इतना ही था पूरा फ्रंट पेज। अब हम बढ़ते हैं हमारे पेपर प्रेजेंटेशन पे क्या करना है। तो यहाँ पर आप सेकंड पेज भी देख सकते हो। सेकंड पेज क्या होता है, इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी गई रहती है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना रहता। ओके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर question number one A, select the correct option and rewrite the sentence लिखा गया। मैं यहाँ पर आपको एक सैंपल पेपर भी दिखाता हूँ, वो सैंपल पेपर हम देखेंगे और उसमें जैसे जैसे क्वेश्चंस दिए हैं हम वैसे वैसे सॉल्व करते जाएंगे, ऐसा हम देखेंगे। तो यहाँ पर आप सैंपल पेपर देख सकते हो, ये है ocm का। इसका पेपर पैटर्न जैसा है वैसे ही आपको आने वाला है, same 2022 board paper same इसी तरह से आने वाला है, पैटर्न यही रहने वाला है। Question number one A, select the correct option and rewrite the sentence. देखो ये एक फाइव मार्क का है। क्वेश्चन नंबर वन जो पूरा A B C D four sections रहेंगे, वो पूरे के पूरे फोर सेक्शंस रहेंगे ट्वेंटी मार्क के, और एक एक सेक्शन उसका रहेगा फाइव फाइव मार्क का। तो यहाँ पर फर्स्ट ए हम देखेंगे क्या लिखा है, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. तो आपको यहाँ पर लिखना है क्वेश्चन नंबर वन ए। देखो ये क्वेश्चन नंबर यहाँ पर लिखा है ये उसी के लिए ये जगह बनाई गई बनाई गई रहती है। ये जो कॉलम आप देख रहे हो क्वेश्चन नंबर वन है, ये मेन क्वेश्चन के लिए ये जगह है, और सब क्वेश्चन आपको उसके लिए अलग से मार्जिन बनानी पड़ेगी, वो मैं आपको बताऊंगा। पहले हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन है, आपने लिख दिया आपका मेन क्वेश्चन नंबर। अब उसके बाद क्या करना है, ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन लिखा गया है, इससे आप अगर नहीं भी लिखोगे तो भी कोई इश्यू नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट सजेस्ट करूंगा यही नहीं लिखना है, तो आपको बहुत ही टाइम मिल जाएगा एक्स्ट्रा। अगर ये आप लिखते जाओगे तो आपके टाइम जो है रिड्यूस होते जाएगा, तो आपका पेपर छूट सकता है। तो क्वेश्चन नंबर वन आपने लिख दिया, सिर्फ आपको ध्यान देना है मेन क्वेश्चन नंबर और सब क्वेश्चन नंबर एकदम परफेक्ट होना चाहिए। तो ये जो आप मार्जिन देख सकते हो यहाँ पर, ये वाली मार्जिन, ये आपको पेपर में अगर नहीं दी गई रहेगी तो आपको ये ड्रॉ करना है पेंसिल से। सेम ऐसे ही आपको ड्रॉ कर देना है मार्जिन। अब ये मार्जिन क्यों ड्रॉ करना है वो भी अभी हम देखते हैं। ये ये जो वन लिखा गया है, ये वन, इसको आप वो मार्जिन में लिखोगे। और क्वेश्चन नंबर वन ए कहाँ, ये पूरा का पूरा मेन क्वेश्चन है। मेन क्वेश्चन नंबर के लिए मैंने आपको बता दिया ये जगह है, ये है मेन क्वेश्चन नंबर के लिए, और ये जो है वो है सब क्वेश्चन के लिए। तो आपको यहाँ पर सब क्वेश्चन लिखना है वन। अब फिल इन द ब्लैंक्स है ये वाला, तो आप क्या करो, आंसर लिखो और क्वेश्चन भी लिख दो। फिल इन द ब्लैंक्स में सिर्फ ऐसा करना है। अगर ऐस, ऐसा नहीं भी करोगे तो आप सिर्फ आंसर भी लिख सकते हो, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फिल इन द ब्लैंक्स से हमने ऐसे आंसर लिख दिया और नीचे डैश दे दिया। आपको डैश दे देना है अगर आप क्वेश्चन लिख रहे हो तो, अगर आप क्वेश्चन नहीं लिख रहे तो आप सिर्फ आंसर लिख के उसे छोड़ सकते हो। ऐसे ही पूरा का पूरा फाइव आपको लिख देना है। तो हमने क्या अटेम्प्ट कर दिया अभी, क्वेश्चन नंबर वन ए, जितने भी फाइव थे हमने पूरे अटेम्प्ट कर दिए। अब हम क्वेश्चन नंबर वन का बी वाला पार्ट देखेंगे जो है मैच द पेयर्स। तो आपको यहाँ पर आपका फिफ्थ यहाँ तक ही आपका एंड हो जा रहा है। तो बहुत से लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट पेज से स्टार्ट कर देते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स एक पेज पे हो गया, नेक्स्ट पेज से मैच द पेयर स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आपको सेम पेज से करना है। क्यों? आप ऐसा कब करते हैं, जब आपका पूरा मेन क्वेश्चन नंबर एंड हो जाता। जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर वन एंड हो गया तो question number two new page से स्टार्ट किया जाता है। लेकिन ये क्या है, क्वेश्चन नंबर वन का ही पार्ट है बी, तो आप ये ऐसा कर सकते हो, नहीं तो फिर न्यू पेज से भी स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर जगह है तो आप सेम ही पेज पे करिए, क्योंकि वो क्वेश्चन नंबर वन का ही पार्ट है। तो match the pairs, group A group B आपको सेम यहाँ पर क्वेश्चन में देख सकते हो, ग्रुप ए ग्रुप बी लिखा गया है, सेम आपको ऐसे ही लिखना है। बट आपको क्या करना है, यहाँ पर तो ये जगह ऐसी रहेगी क्वेश्चन की। अब ग्रुप बी में आपको ना हेनरी फेयोल का जो भी आंसर है वो उसके सामने लिख देना है इसमें से, बस यही आपको करना है। तो यहाँ पर हमने वही किया, हेनरी फेयोल, उसका आंसर है मॉडर्न मैनेजमेंट। ऐसे ही आपको फाइव के फाइव पूरे कर देने हैं। क्वेश्चन नंबर वन बी भी हमारा यहाँ पर एंड हो जाता है। अब क्वेश्चन नंबर वन सी, देखो क्वेश्चन नंबर वन सी मेन, ये क्वेश्चन नंबर है मेन, तो हम इसमें ये वाले कॉलम में लिखते हैं। गिव वन वर्ड, ये आप नहीं भी लिखोगे तो भी सही है। तो मेन क्वेश्चन नंबर आपने लिख दिया, तो क्वेश्चन नंबर, अब सब क्वेश्चन नंबर कहाँ लिखना है, ये वाले कॉलम में। तो यहाँ पर आपको वन वर्ड में आंसर देना है। तो क्वेश्चन आपको लिखने की नीड नहीं है यहाँ पर, आप सीधा डायरेक्ट आंसर लिख दो। वैसे कि पूरे फाइव के फाइव लिख दो, यहाँ पर देख सकते हो आप, ये वन वर्ड यही वाला क्वेश्चन है, इतना बड़ा इसका क्वेश्चन है, तो ये आप लिखने जाओगे तो आपका बहुत ही टाइम वेस्ट हो जाएगा, आप डायरेक्ट आंसर लिखो। तो ये भी हमने फाइव का फाइव अटेम्प्ट कर दिया। अब क्वेश्चन नंबर वन का डी जो है ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स भी आप क्वेश्चन मत लिखो, आप डायरेक्ट आंसर लिखो। और डी, अब सिर्फ आप ये डी लिख दोगे, वन डी ये तो भी चलेगा, और ये state the following true और फॉल्स ये आप मत लिखो। तो यहाँ पर वन और डी ये आपको नहीं लिखना है, और आप लिख भी सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है, आपकी राइटिंग स्पीड पे डिपेंड करता है। तो वन डी आपने लिख दिया, ये करेक्ट होना चाहिए आपका, और ये जो सब क्वेश्चन लिख रहे हो बीच में ये करेक्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं करना है कि आपको यहाँ पर आपने वन लिखा और वन की जगह आंसर सेकंड का लिख दिया, तो ये पूरा रॉन्ग हो जाएगा। आप सब क्वेश्चन देखो और जो उसका आंसर है वही सेम लिखो। तो पूरे के पूरे हमने फाइव अटेम्प्ट कर दिए, ट्रू और फॉल्स भी। अब यहाँ पर क्या होता है, हमारा जो ऑब्जेक्टिव का जो सेक्शन था पूरा का पूरा क्लियर हो जाता है यहाँ तक। अब question number two, explain the following terms और कॉन्सेप्ट्स। इसमें फोर लिखना है कोई भी, और एट मार्क का है तो कोई भी फोर लिखना है। यहाँ पर आपको सिक्स क्वेश्चन दिए हैं, इसमें से सिर्फ फोर लिखना है और एक क्वेश्चन रहेगा टू मार्क का। तो ये क्या है, टर्म्स और कॉन्सेप्ट आपको बताने हैं। तो principle of authority and responsibility क्या होता है आपको वो लिखना है। तो अभी यहाँ से मैं आपको इसमें हर एक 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 क्वेश्चन लिखा गया है उस पीडीएफ में, तो उतना मैं आपको बताऊंगा, और वैसे ही सेम आपको सेकंड और थर्ड फोर्थ पूरे के पूरे फोर अटेम्प्ट करने हैं। तो मैं आपको हर क्वेश्चन, हर मेन क्वेश्चन का एक एक सब क्वेश्चन दिखाने वाला हूँ, और बाकी के भी सेम ही होने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू का वन हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपने किधर लिख दिया, देखो ये बना है मेन क्वेश्चन के लिए, तो आपने ये लिख दिया मेन क्वेश्चन इसमें। अब आपको फर्स्ट अटेम्प्ट करना है, तो आपने वन लिखोगे यहाँ पर। अब principle of authority and responsibility आप ऐसा लिख दोगे, क्वेश्चन, क्वेश्चन लिख दिया आपने। फिर या ये क्वेश्चन अगर आप नहीं भी लिखोगे तो भी कोई इशू नहीं है, आप डायरेक्ट अथॉरिटी से स्टार्ट कर दो। अथॉरिटी इंप्लाइज, देखो शॉर्ट, ये क्या है, टर्म्स और कॉन्सेप्ट हमें बताना है। तो ये कैसे लिखा जाता है, शॉर्ट नोट की तरह लिखा जाता है। इस, इसमें पॉइंट्स नहीं होते, जैसे कि वन टू करके आप पॉइंट्स में आंसर लिखते हो, यहाँ पर वैसा नहीं करना है। यहाँ पे आपको पैराग्राफ टाइप में आंसर लिखना है, और एक क्वेश्चन दो मार्क का है तो मिनिमम आपकी फोर, फोर लाइन्स आपको लिखना है।
तो इतना क्लियर है आपको। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर टू पूरा का पूरा जितने भी क्वेश्चन है फोर आपको अटेम्प्ट करना है, ऐसे ही कर देना है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ पर आपको केस और सिचुएशन दी गई रहेगी एक्सप्रेस, और आपको यहाँ पर अपना ओपिनियन एक्सप्रेस करना है। तो यहाँ पर कोई भी दो अटेम्प्ट करना है, टोटल तीन क्वेश्चंस दिए जाएंगे आपको एग्जाम में और वो होंगे टोटल सिक्स मार्क के। तो एक क्वेश्चन कितने मार्क का हो जाता है, तीन मार्क का एक क्वेश्चन हो जाता है। तो यहाँ पर आपको देखो तीन पॉइंट्स दिए, वन टू थ्री, तो एक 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 पॉइंट पे आपको एक मार्क है, तो आपको तीनों भी अटेम्प्ट करना है। मतलब ये इसमें ये तीन अटेम्प्ट करना है ये क्वेश्चन नंबर में, ऐसा नहीं ये जो पूरा टोटल दिया गया इसमें सिर्फ आप दो ही अटेम्प्ट करना है आपको। तो वैसे ही हम अटेम्प्ट कर देंगे। देखो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड, देखो क्वेश्चन नंबर टू सपोज आपका यहाँ पर एंड हो जाता है। हाँ, अब क्वेश्चन नंबर थ्री आप यहाँ से स्टार्ट नहीं करोगे, क्वेश्चन नंबर थ्री पूरा का पूरा न्यू मेन क्वेश्चन है, तो आपको न्यू पेज से स्टार्ट करना है। तो इसलिए हमने यहाँ पर न्यू पेज से स्टार्ट किए हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। अब उसमें कोई भी टू लिखना है, मैं आपको यहाँ पर एक लिख के दिखाने वाला हूँ और उसके बाद आपको वैसे ही एक और लिख देना है पेपर में, जैसा सेम सेम कॉन्सेप्ट में लिखना है आपको। तो देखो यहाँ पर तीन क्वेश्चंस दिए गए थे उसके, वन टू थ्री, तो हमने तीनों भी अटेम्प्ट कर दिया। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी पूरा क्लियर। अब question number four, distinguish between the following, इसमें कोई भी तीन आपको लिखना है और कितने मार्क का होने वाला है, ट्वेल्व मार्क का होने वाला है। तो एक क्वेश्चन कितने मार्क का होगा, फोर मार्क का एक क्वेश्चन हो जाएगा। तो अब इसमें हम ये भी देखेंगे कि आपको कितने पॉइंट्स कौन से क्वेश्चन को देने हैं। तो यहाँ पर अगर फोर मार्क का एक क्वेश्चन है तो यहाँ पर आपको एक पॉइंट में एक, एक मार्क मिलता है, तो आप मिनिमम फोर पॉइंट लिखो तो पूरे के पूरे आपको फोर मार्क मिलेंगे। अगर हो सकता है तो आप फाइव पॉइंट्स लिख दो, मैक्सिमम फाइव पॉइंट्स से आगे आपको नहीं जाना है, फाइव नहीं तो फोर पॉइंट्स ही आपको लिखना है। जितने मार्क का क्वेश्चन है उतना पॉइंट लिखना है आपको, एक एक्स्ट्रा आपको लिख देना है, बस ऐसे ही आपको समझ के चलना है। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग। तो क्वेश्चन नंबर फोर देखो, क्वेश्चन नंबर फोर भी हम न्यू पेज से स्टार्ट करेंगे। Distinguish between the following any three, twelve mark का है। ओके, तो आप यहाँ पर आपको ये क्वेश्चन वेश्चन नहीं लिखना है, फोर लिख दिया आपने, फिर यहाँ पर फर्स्ट जो आंसर लिख रहे हो उसका वो लिख दो, सब क्वेश्चन लिख दो, फिर उसके बाद प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग आप लिख रहे हो। तो यहाँ पर देखो आपको क्या मिस्टेक नहीं करनी है। आपने यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट लिखा मीनिंग, तो ये ऑर्गेनाइजिंग में भी ये मीनिंग लिखना जरूरी नहीं है, या ये आपको ऐसा नहीं करना है, डायरेक्ट ऑर्गेनाइजिंग से स्टार्ट करना है आपको।
तो इसे कितने पॉइंट्स लिखने हैं, 4 पॉइंट्स लिखने हैं मिनिमम, मैक्सिमम 5 पॉइंट्स लिख दो, 4 मार्क का है तो। तो क्वेश्चन नंबर 4 भी हमने यहाँ तक एंड कर दिया, पूरे के पूरे ऐसे ही आपको लिखने हैं सारे डिस्टिंग्विश। अब क्वेश्चन नंबर 5 जो आता है वो है answer in brief any two, कोई भी 2 लिखना है आपको, 3 क्वेश्चंस दिए गए रहेंगे और 8 मार्क का है। तो एक क्वेश्चन कितने मार्क का हो जाता है यहाँ पर, 4 मार्क का एक क्वेश्चन हो जाता है। तो आप मिनिमम कितने पॉइंट लिखोगे, 4 पॉइंट लिखोगे, मैक्सिमम 5 पॉइंट। तो यहाँ पर हम कौन सा क्वेश्चन ले लेते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 5 में हम सेकंड क्वेश्चन लिख रहे हैं। तो सेकंड क्वेश्चन कौन सा है, explain any 5 importance of planning, ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है। तो 5 इंपॉर्टेंस आपको बता देना है प्लानिंग के, तो आपको ऐसे लिख देना है पहले the importance of planning is explained as follows, ऐसा आपको लिख देना है। अगर आप ये नहीं भी लिखते हो ये लाइन तो भी कोई इशू नहीं है, आप डायरेक्ट आंसर से स्टार्ट कर सकते हो, पहले पॉइंट से स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने जैसे कि आपको बताया एट, एक क्वेश्चन है 4 मार्क का, तो आप मिनिमम 4 पॉइंट लिखो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर 1 पॉइंट, 2, 3 एंड 4, पूरे के पूरे 4 पॉइंट्स लिख दिए। अब आप जो पॉइंट्स लिख रहे हो उसका जो हेडिंग है आप उसको अंडरलाइन दो ऐसे पेंसिल से, तो ये और भी ज़्यादा आपका पेपर प्रेजेंटेशन अच्छा दिखेगा। तो लेकिन ये सब आपको एंड में करना है, आपको प्रेजेंटेशन ये सब लाइन वाइन जो भी दी गई है ये आपको एंड में करना है, नहीं तो फिर आपका पेपर यहाँ पर छूट सकता है ये करते करते। तो ऐसे क्वेश्चन नंबर 5 भी आपने लिख दिया। Question number 6, question number 6 यहाँ पर आप देख सकते हो जस्टिफाई द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। इसमें कोई भी 2 क्वेश्चन आपको लिखने हैं, यहाँ पर टोटल 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं। अब कोई भी 2 लिखने हैं तो 2 हम लिखेंगे, देखो कौन कौन सा 2 लिखेंगे हम। मैं यहाँ पर आपको मैं एक ही लिखा हुआ दिखाऊंगा, आपको वैसे ही सेकंड वाला भी लिख देना है। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर कौन सा था, question number 6, justify the following statements. तो क्वेश्चन नंबर 6 में हम फर्स्ट वाला लिख रहे हैं, तो मेन क्वेश्चन नंबर ये तो आपको समझ ही गया रहेगा, मेन क्वेश्चन नंबर इसमें लिखना है और सब क्वेश्चन नंबर जो आप मार्जिन बनाओगे उसमें लिखना है। अब ये कितने मार्क का है, ए, एक क्वेश्चन है 4 मार्क का, ये भी, तो आप कितने पॉइंट लिखोगे, मिनिमम 4 पॉइंट। तो planning is the first function of management, इसमें आपको 4 पॉइंट्स एक्सप्लेन कर देना है। देखो यहाँ पर आप देख सकते हो 1 2 3 एंड 4, इतना इनफ है, 4 point, maximum 5 point. Question number 6 भी हमारा हो गया। अब question number 7, main question number जब भी, भी आएगा आपको न्यू पेज से स्टार्ट करना है, आपको इस वाले कॉलम में आपको लिखना है मेन क्वेश्चन नंबर। अब attempt the following any 2, और कितने मार्क का है, 10 मार्क का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर attempt the following any 2, 10 mark का क्वेश्चन है, तो एक क्वेश्चन हो जाता है 5 मार्क का। तो यहाँ पर हम लिखेंगे explain the utility functions of the commercial bank. इसमें फर्स्ट क्वेश्चन लिखेंगे हम, कितने पॉइंट्स लिखेंगे, 5 पॉइंट्स लिखेंगे।
फाइव मार्क का है तो फाइव पॉइंट, मैक्सिमम आप सिक्स पॉइंट लिख दो। तो the utility functions of the commercial bank are explained as follows, आपको ऐसे लिख देना है। अगर ये आप नहीं भी लिखते हो तो कोई भी, कोई भी आपके मार्क्स पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आप सीधा पॉइंट से भी स्टार्ट कर सकते हो। तो आपका कितने पॉइंट लिखने मैंने आपको बताया, फाइव मार्क का है तो five point, maximum six point, one हमारा फर्स्ट पॉइंट हो गया, सेकंड पॉइंट हो गया, थर्ड पॉइंट हो गया, और आपका एक पॉइंट लिखने के बाद एक लाइन गैप कर देना है आपको। तो तीन पॉइंट आपने लिख दिया, अभी कितने पॉइंट बचे, फोर फाइव। तो यहाँ पर भी आपके फाइव मार्क के लिए एक क्वेश्चन फाइव मार्क का था, आपने फाइव पॉइंट लिख दिया अच्छे से। तो क्वेश्चन नंबर सेवन भी एंड हो गया। आप क्वेश्चन नंबर एट, ये हमारा न्यू क्वेश्चन होने वाला है। क्वेश्चन नंबर सेवन खत्म हो गया तो न्यू पेज से स्टार्ट करेंगे और ये क्वेश्चन नंबर का जो जगह स्पेस दी गई है आपको उसमें लिख देना है question number eight. Answer the following questions, इसमें सिर्फ कोई भी एक लिखना है आपको, एट मार्क का है टोटल। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर एट सेम यहाँ पर एक एट मार्क का है, तो आपको कितने पॉइंट्स लिखने हैं यहाँ पर, आपको डेफिनेशन, पहले तो उसकी डेफिनेशन बना बताना है क्योंकि ये लॉन्ग आंसर है, तो डेफिनेशन लिखना आपको कंपलसरी है। डेफिनेशन पे दो मार्क्स रहते हैं और दो मार्क्स आपके हट गए तो आप कितने बचे हैं एट में से, एट माइनस टू सिक्स, अभी सिक्स मार्क रह गए। तो सिक्स मार्क आपको पूरे मिलने के लिए आपको क्या करना है, सिक्स पॉइंट्स लिखना है। दो मार्क का डेफिनेशन, सिक्स पॉइंट्स हो जाते हैं टोटल एट मार्क, एट मार्क, और या फिर मैक्सिमम आपको सेवन पॉइंट्स लिख देना है, उससे ज़्यादा नहीं लिखना है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं marketing and explain in detail. ये हम सेकंड वाला क्वेश्चन आपको दिखा रहे हैं, आपको सेम वैसे ही फॉर्मेट में फर्स्ट भी कर, कर देना है। इसमें से जो भी आता है ना दोनों में से आपको वो एक लिखना है, दोनों भी मत लिखिए। तो क्वेश्चन नंबर एट सेकंड, हम सेकंड का लिख रहे हैं तो यहाँ पर हमने सेकंड लिख दिया। अब उसमें डेफिनेशन दो सेक्शन आपको देना है। ए सेक्शन होगा डेफिनेशन पे जिसपे कि दो मार्क है आपको, ओके, दो मार्क है यहाँ पर, तो आपको डेफिनेशन लिख देना है अच्छे से, जो भी टेक्स्ट बुक में दी गई है वो डेफिनेशन। तो आपने पूरा का पूरा यहाँ तक लिख दिया, तो इस पे आपको दो मार्क मिल जाते हैं डेफिनेशन पे। अब भी हमारा क्या था क्वेश्चन, क्या था, पहले तो हमें मार्केटिंग बताना है, फिर उसके कॉन्सेप्ट बताना है। तो बी में आप लिख दोगे कॉन्सेप्ट ऑफ मार्केटिंग। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था the different concepts of marketing are explained below, ये आप नहीं भी लिखोगे तो भी कोई मार्क्स नहीं कटने वाले हैं आपके। अब कितने पॉइंट्स लिखने हैं आपको, सिक्स पॉइंट्स लिखने हैं। तो फर्स्ट पॉइंट लिख दिया आपने। अब जो भी पॉइंट लिखोगे, जो भी हेडिंग रहेगी पॉइंट की, उसको अंडरलाइन करना है आपको, एंड में करना है ये पूरे पेपर एंड होने के बाद, मतलब आपका जब भी पूरा पेपर कंप्लीट हो जाता है उसके बाद।
अब क्वेश्चन नंबर एट, हमने एक और चीज़ यहाँ पर देखी नहीं, अभी हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, सपोज यहाँ पर आपका पूरा क्वेश्चन ऐड नहीं हुआ एक पेपर में, तो क्वेश्चन नंबर एट का ही आप सेकंड, यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट लिख रहे हो, तो ये जो भी स्पेस है ना यहाँ पे क्वेश्चन नंबर की, उसमें भी आपको लिखना है एट, ये आपको भूलना नहीं है। तो बहुत से स्टूडेंट्स मिस कर जाते हैं ये एट, तो मॉडरेटर जो भी पेपर चेक करने वाला होता है उसको प्रॉब्लम होती है कि ये कौन से क्वेश्चन का लिखा गया है यहाँ पर, तो आपको यहाँ पर एट लिख देना है। तो यहाँ पर कितने पॉइंट्स लिखने थे, six point two three four. अभी फोर पॉइंट हमारा ये पेज पे भी पूरा खत्म नहीं होता है एक आंसर, तो नेक्स्ट पेज पे भी आपको एट लिखना है। ओके, फाइव सिक्स, पूरे के पूरे आपने सिक्स पॉइंट लिख दिए, तो आपका पेपर यहाँ पर पूरा एंड हो जाता है, आपने पूरे के पूरे पेपर अटेम्प्ट कर दिया। अब मैं आपको कुछ ऐसे वीडियोस बताने वाला हूँ जो बहुत ही आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं। तो हमने पहले ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे वीडियो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे वीडियो बना चुके हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। OCM, इको, एसपी ये तीनों भी सब्जेक्ट पे बन गए हैं। अब सिर्फ मैथमेटिक्स एंड अकाउंट्स ये दोनों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो वो भी आपको मिल जाएंगे कुछ दिनों में। तो आपको उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि वो वीडियो आपसे मिस ना हो, और डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना है आपको, वहाँ पर बहुत सी चीज़ें आपको ऐसे मिल जाएंगी जो आपके एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल होंगी। और अगर आपको देखो वीडियोस देखने से कुछ भी नहीं होता, आपको क्या करना है, पेपर प्रैक्टिस भी करना है। तो वो पेपर प्रैक्टिस आपको क्या करना है, टू थाउजेंड फोर, टू थाउजेंड फोर्टीन से लेकर ना ट्वेंटी ट्वेंटी तक जितने भी बोर्ड के पेपर्स हैं ना, हमने पहले ही अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिए हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल की, वहां पर आप जाके हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो और सारे जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हैं आपको सभी फ्री में मिल जाएंगे। आप डाउनलोड कर लीजिए और प्रैक्टिस करिए उसको। बहुत ही कम टाइम बचे हैं आपके एग्जाम के लिए, तो प्रैक्टिस करोगे तो आप अच्छे से पेपर लिख सकते हो। और ऐसे प्रैक्टिस करने की आपका थ्री एंड हाफ आवर में कंप्लीट हो जाना चाहिए पेपर, ऐसे आपको मानकर चलना है और ऐसे आपको लिखना है, क्योंकि आपको उतने ही टाइम दी जाएंगे आपके एग्जाम में। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Don't forget to like, subscribe and share.